अले जी एस क्लासेज में आप सभी का वेलकम स्वागत और खैर मकदम करता हूं और शुरू करता हूं आज का वीडियो आज के वीडियो में मैं आपको ये पताने जा रहा हूं कि भी एच्व ने अपने यूजी और पीजी के इस साल के इंटरेंस टेस्ट के शिडविल का एनाॉंसमेंट कर दिया है कि कब इस साल का टेस्ट वो यूजी और पीजी का लेने जा रहे हैं इससे अब ये पूरी उम्मीद बनती है कि एम्यू भी जल से जल अपने इंटरेंस टेस्ट के डेट का एलान कर देगी साथी जामिया मिलिया इसलामिया के भी जल ही अड्मिशन टेस्ट डेट के एलान करने की भी उम्मीद है बी एचिव ने ये एलान किया है कि यूजी और पीजी का जो टेस्ट होगा वो दो शिफ्ट में होगा पहले शिफ्ट में जो टेस्ट होगा वो होगा आपको 24 यहां पे देखिए यह है आपका बी एचिव का नोटिस पहला शिफ्ट जो होगा 24 अगस्ट to 31 अगस्ट और दूसरा शिफ्ट जो होगा वो सोगा सेप्तमबर 9, 10, 11 and 14 सेप्तमबर को UG और PG के तमाम टेस्ट हो जाएंगे और फिर इसके बाद हो सकता है कि जो स्कूर्स के जो टेस्ट बचे हैं वो होने की उम्मीद है क्योंके जाहर सी बात है कि कुरोना को लेकर पहले बड़े बच्चों के टेस्ट के शिडविल का एलान किया गया है फिर छोटे बच्चों का टेस्ट के शिडविल का एलान किया जाएगा अब ये पूरी उम्मीद है कि एम्यू भी ग्यारा बारा तारिख तक यानि ग्यारा बारा अगस्ट तक अपने शिडविल का एलान कर दे इसकी पूरी पूरी उम्मीद है इस वज़े से आप लोग मायूस ना हो और टेस्ट की तैयारी करते रहें उम्मीद है कि एम्यू भी यानि कि आप ये मान के चली कि सब्तमबर में टेस्ट शिडविल होने की पूरी उम्मीद बन रही है और ये तमाम टेस्ट सब्तमबर अक्तूबर में करा लेने की पूरी पूरी उम्मीद है ताके नवंबर से नए सेशन की शुरुवात हो जाए तो आएए पहले यहां पर देख लें के बी एच यू का ये नोटिफिकेशन फिर देखेंगे इसके यूजी आर पीजी के शिडविल को किस डेट में किस किलास का टेस्ट रखा गया है यहां पर देखेंगे यह नोटिफिकेशन है उसमें यह है कि दा इंटरेस्ट टेस्ट फॉर आल पोस्ट ग्रेजुएट्स प्रोग्राम्स यानि पीजी के तमाम टेस्ट उसके अलावा कुछ यहां पर यूजी के जैसे लल्बी थ्रीयर्स, बीएड, बीएड स्पेशल फ़र्ष्ट अगस्ट यानि कि यह पहला फेज और दूसरे फेज में यहां पर पीजी के तमाम टेस्ट हो जा रहे हैं दूसरे फेज में जो बच्चे हैं जो यूजी के वो होगा जैसे यूजी के कुछ यहां भी हो रहे हैं और कुछ दूसरे फेज में भी हो रहे हैं उसम A.G., B.A.L.L.B. 5-Years Honors, B.S.C. Honors Maths, B.S.C. Honors Bio, Shastri Honors and different programs of B.Walk will be held during second phase that is on September 9, 10, 11 and 14, 2020. अब इसके बाद आओ यहां पर आपको देखला दें कि जितन जो eligible candidate है यानि जिन है इंटरेंस टेस्ट देना है वो टेस्ट से एक हफ़ते पहले आप इस पोर्टल से www.bhu.online.in से अपने admit card को भी download कर सकते हैं एक हफ़ते पहले टेस्ट डेट से इसका link मैं description में आपको दे दिया है आप इस link से इस schedule UGRPG schedule को भी देख सकते हैं और इस notification को भी देख सकते हैं तो आईए मैं अब आपको देखला दूँ UGRPG के इस test schedule को देखी यहां से देखी यहां दिया हुआ है अगस्त को यहां हुआ है यहां फिर्शीच्रेशनी थे सब्सक्राइब आप अपर इस तरह से आप देख सकते हैं यह सारी चीजे आप यह पढ़ लिजिए अब यहां एक इंटरेंस तेस्ट यहां पे दिया हुए बिया आउनस आर्ट बिया साइंसेज बीकॉम एटीसी इस लाइड देविं सेक्न वीक उप सेप्टमबर जैक्शिफ औन तॉप इंटरेंस इंटरेंस तॉड़ बाइज वीडिया जाएगा बाकी सेकंड फेस्ट का जो है इंटरे किया जाएगा अब आएए देखते हैं पोस्ट ग्रेजुएट इंटरेंस टेस्ट यह शुरू हो रहा है 24 अगस्य देखिए मंडे में यह सारे पेपर टाइमिंग आफ टेस्ट यहां पे है डिवरेशन तो इस तरह से आप यहां से आप देख सकते हैं 24 यह भी 24 मंडे को यह पूरा यानी PG के पूरा का पूरा यह शेडिल है, पूरा इंटरेंस्ट यह देखिए 24 फिल यह देखिया ट्वेंटी फिल और यह है 26 और आप यहां देखिए 27 और यह देखिया 28 और यह देखिया 38 अगस्त और ये देखिए 31 इस तरह से आप देख रहे हैं कि पूरा ये PG कोर्स के ये schedule का एलान कर दिया गया है यहाँ पे कुछ जरूरी instruction है आप इसे भी आप देख लीजेगा ये सारी चीजें यहाँ पे दे दी गई है तो अब जो बाकी UG का जो second phase का जो बचा है उसके schedule का एलान 17 अगस्त में किया जाएगा तो आप लोग test की तैयारी करते रहें जारी रखें आपके ये test schedule का एलान हो गया है आप लोग admit card test से एक हफ़े पहले आप इसी portal से download कर सकते हैं इसका link description में दिया हुआ है तो आप लोग इसे जाद से जादा share कर दिये ताके सभी को इस test के बारे में पता चलियाए और like भी करें और share भी करें ताके like भी कर लें और subscribe भी कर लें साथी आप bell icon को भी click कर दें ताके हर notification की जानकारी आपको सबसे पहले मिल जाए तो आज के वीडियो में बस इतना ही thank you very much